अगर सिगरेट पीते हो तो ज़रा ये वीडियो भी देख लो। क्या आपको पता है कि धूम्रपान से हड्डियां भी ख़राब हो सकती हैं? अभी अभी के एक अध्ययन से ये बात पता चली है कि जो भी व्यक्ति बचपन में धूम्रपान करते थे या जो बच्चे अब करते हैं या फिर धूम्रपान करने वाले के आसपास भी रहते हैं, उनकी युवावस्था के बाद गठिया रोग के शिकार होने की संभावना हो जाती है। एक अध्ययन में ये बात सामने आई है कि आर्थराइटिस एक तरह से सूजन संबंधी दीर्घकालिक विकार है, जो शरीर को जोड़ों और मांसपेशियों, खासकर हाथ और पैरों के जॉइंट्स को सबसे अधिक प्रभावित करता है। अध्ययन के अनुसार जो लोग बचपन से धूम्रपान करते थे या धूम्रपान करने वालों के संपर्क में रहे, उनमें गठिया के होने का खतरा बचपन में धूम्रपान न करने वालों की तुलना में 1.73 परसेंट रहा है। यह अनुसंधान फ्रांस की university hospital of South Paris ने किया है। प्रोफेसर अरिस अध्ययन के प्रमुख लेखिका रेफेलिस सेरर ने कहा, हमारा शोध किसी भी प्रकार के तंबाकू वाले वातावरण। इस अध्ययन के परिणाम यूरोपियन कांग्रेस ऑफ र्यूमेटोलॉजी 2017 की वार्षिक में प्रकाशित हुए हैं। इसके अलावा एक अन्य मामले में धूम्रपान करने वाले मरीजों की रीढ़ की हड्डी में प्रॉब्लम होने की संभावना भी जताई गई है। अध्ययनकर्ताओं के अनुसार धूम्रपान के कारण कई नई गैर जरूरी हड्डियां भी बनने लगती हैं। इस बीमारी को सिंडेस्मोफाइटिस भी कहते हैं। तुर्की की इजमिर कतेव सलेवी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर सर्वेट आकार ने कहा, धूम्रपान न केवल बीमारियों की संवेदनशीलता के लिए बल्कि एएएस के साथ मरीजों की तीव्रता बढ़ाने में भी बड़ा खतरा हो सकता है। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके बताएं। ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी नई और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिलता हूं आप सभी से दूसरे वीडियो में किसी और नए टिप्स के साथ।